नमस्कार दोस्तो सर्जी क्लासेस में आपका स्वागत है हम लोग जेनल लॉलेज के प्रिभिस येर कोश्चन कर रहे थे CS, PTCL, AE और JEE एकजामनेशन के लिए और देखिए दोस्तो हमने आपके एकजाम प्रिपरेशन के लिए यह किसका PDF नोट्स भी तैयर किया हुआ है हमने जनल अवैनेस का इसमें देखिए आपको जहें यह सारे टॉपिक्स पे आपको जहें मिल लाएंगे इसके अंदर में पूरे आपको एकजाम के रिकॉर्मेंट के एक आर्टिंग जैसे कि करेंट अफेर वाला भी हमने प्रवाइट गिया हुआ है तो आप लोग जहें इससे अपना प्रिपरेशन कर सकते हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आई आते हम अपने क्वेशन पर यह जो है आपका सेट नमबर टू है सेट वन हमने अल्रेडी डिसकस कर दिया है जिन लोग नहीं देखा है ता आप लोग उसको देख सकते हो आपको जहें प्लेलिस्ट लिंक आपको मिल जाएगा प्रिभी सियर सियर सियर्स पीटिस एल तो उसके जो प्लानिंग किया गया था तो वो किस ने किया थे क्रेडिट किसको दिया जाता है तो देखिए दोस्तों इसका जो राइट एंसर आपका लीक कर भूसियर आपका यह हो जाएगा तो देखिए जो लीक कर भूसियर है तो यह एक फ्रेम्स आटिटेक्स है जिन्ह ने ही जहें डिजाइन किया था और देखिए इनको जहें इन्विटेशन दिया गया था जैसे कि हमार जो प्राइम मिनेस्टर थे उससे में जो हाला नहरू जी तो इन्हों इनको इन्वाइट किया था अब जैसे कि प्रणजाब का एक नया कैपिटल सिटी बनाना था तो चंडिगर को देखिए फॉस्ट इन्हों ने धिया था बनाने के लिए तो इन्होंने जैसे पहला ही ऐसा सहर था यह फॉस्ट और आखरी सहर था जो कि लिकरभुजेर ने डिज मतलब कि जिन्हों ने डिजाइन किया हुआ है या फिर उनका योगदान रहा है सहर को बनाने के लिए यहां पर जैसे चंडीगर के बारे में आप से पूछा गया था इसका देशाया में आपको बताया कि लिक अर्वुजयर है जो कि यह डिजाइनर थे सहर के लेकिन और भी ब इसके बाद देखिए हैधराबाद जो सिटी है तो इसके जो फाउंडर थे तो वह है कुलिक कुटूपसा न्यू देली के दिखिए इसके बात करते हैं एडवार्ड लुटियंस है जो कि डिजाइनर मतलब डिजाइन किया था इन्हों ने जैसे कि चंडीगर सिटी को डिज बर्गर जो कि डिजाइनर है फतेपूर सिक्रीकेट जाएं वह अगबर है अगला देखिए बात करते हैं इसके बादल सिंग अगला दिखिए नागपूर की बात करते हैं तक पुलंद हैं और फिर देखिए जो पादर इंग थे नम पर यह जो है पराथा आहम्दाबाद ब तो इस तरीके से देखें यहां पर जो इंपोर्टेंट है आपके एक जाम पंड़ाफिव से तो वह सारा लेश्ट हमने तैयर किया हुआ तो आप लिस्ट आप लोग यह जरूर याद करके जाना यह सारा आपको पीडियेफ मिल दाएगा जो हमने आपको प्रवाइट किया हुआ है नेक्स देखी कोशन आपका यह देखी करेंट अफ़ेर से कोशन आपको पूछे जाएंगे तो इसका भी पीडियेफ हमने आपको अ लेकिन जो है इसको मर्ज कर दिया गया था यह जह एक अप्रिल 2017 को ही मर्ज कर दिया गया था तो यहां पर कोशन आपको पुझा है कौन एक्जिस्ट नहीं करता था क्योंकि देखिए अल्रीडी मर्ज हो चुगा था तो इस्टेट बैंक आप इंडिया से मर्ज हो जुगा था और बाकी जो बैंक आप महारास्ट्रा पंजाम निसल बैंक बैंक बड़ोला जो है ऐस अब यह 2021 तक यह इंडिपेंडेंटली रन कर रहे थे मतलब यह एक्जिस्ट कर रहे थे सिर्फ यह स्टेट बैंक पडियाला जहाती मर्ज हो गया था इंडिया के साथ में दोस्तों जितने भी सेडूल कमर्सिल बैंक है इंडिया में तो वह पॉब्लिक सेक्टर बैंक आपके जै इसमें जो है यह सारे बैंक है आपके बैंक बोड़ोदा बैंक अब इंडिया बैंक अब इसके बाद देखिए जैसे कि और बैंक का मर्जर किया गया था है अपर एक अप्रिल 2020 में और भी बाव सरे बैंक मर्ज हुए थे तो यह जैसे कैंडरा और सिंडिकेटर बैंक मर्ज बैंक है यह सब मर्ज हुए थे आपस में तो इस तरीके से मर्जर भी टाइम टू टाइम होता रहता है यह सब लिस्ट आप लोग याद कर लेना यह जो है आपका दिया हुआ है यहां पर और यह PDF में भी आपको देखें बिल जाएगा तो यह सब आप लोग को अच्छे से तै इन्डिया विल सरपास चाइन टू बिकम दो मॉस्ट पॉपलोस कंड्री बाइदा इयर तो देखें दोस्तों यह जो रिपॉर्म जो अर्ब प्लानिंग के पास्टी एंडिया में जो रिपॉर्ट इन्हां ने पपब्लिज किया था तो उनाइटेट ने जैसे कि 2019 में एस्टिमेट किया था कि 2027 जाते जाते था चाइना की जो पॉपलेशन है उनकी उसको जो हम लोग सरपास कर जाएंगे इस एर तक लेकिन देखिए अगर करेंट सिनेरियों के अगर हम आपको बात अगर बताए तो ऐस अब अपरेल 2020 तक कि हम बात करें तो जो के पॉपलेशन जो एस्टिमेट ये किया गया था इतना लगभग अब द iyi हो अघ़ आइथि ज्चвержμε आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा दिया होई टोटल पपपुलेशन और चाइना का जो पॉपलेशन हैँ और अब देख सकतों कमपेरिजन में करके जाईर सी बात है यहां पर आपका 302 दिया हुआ और यहां पर 850 मतलब की 302 850 ज्यादा है मतलब कि इंडिया का पुपलेशन था ऐस अपरिल 2023 तो जो टार्गेट दिया का तो दोरह 27 तो उससे पहली हम लोगों 2030 में जहां यह जो मतलब की जो टार्गेट था उसको हमने पहले ही अचीव कर लिया तो यह कोई ऐसा नहीं कि ग्रेट अचिमेंट है मार लिए हमें जहां पुपलेशन को भी कंट्रोल करना होगा यहां पर तो दिखिए फॉस्ट टैम इंडिया में ऐसा हुआ था हुआ है यहां पर कि जैसी उनाइटे बना हुआ है जब उन्हां डेटा कलेक्ट किया था पॉपलेशन के बात से हमने पॉपलेशन में सबसे टॉप में भी आया हुआ हुआ है नेक्स दिखिए क्वोशन है आपका कि निती आयोग वास फॉर्म्ड रिप्लेशिं दी प्लानिंग कमीशन आप दे इंडिया इन दे दे यह निकान चाहिए यह कप फॉर्मेशन किया गया था जो कि प्लानिंग कमीशन को रिप्लेश करकर की आया हुआ था कौन से साल में 2015 में बनाया गया था तो इसका आपका हो जाएगा ऑप्शन थी तो दिखिए नितियायो के बारे में यहां पर थोड़ा सा आप लोग जान लोग यहां पर नितियायो का फुल फूर्म होता है नेशन इस्ट्डियूशन पो ट्रांसफोर्मिंग इंडिया तो यह जो एक पॉलिसी थिंग टैंक है जो की पॉलिसी में इसमें भागेदारी देंगे अपना और इसमें बॉटम आप प्रोच इसमें फॉलो किया जाता है मतलब कि नीचे लेवल को जो है इनको जिसमें ज्यादा प्रियोटी भी रखा जाया गया हुआ है इसके अंदर में तो दिखिए इसकी फाउंडेशन की जनवरी 2015 में तो कोशन आपका यही था कि कब हुआ था 2015 में आपका और यह किसका जाय स्थान लिया वाती है प्लानिंग अमिशन का इसके जुरिक डिशन माते ही तो इंडिया कंदर में आता है आपका है इसका नियु देली में है और इसके जो एग्जेक्यूटिव है इसके दिकी एक चेर पर्शन ओते हैं जो प्राइम में स्थर होते हैं जो के मारे सिल्देम जी जी है तो ठुझ चेर परसन मिछे पर सन्वेत वह सुमन पेयरी और इसके एक सीव भी होते हैं तो वह भी भीयार सुगरीमनेम पिस अब डेटा भी आप लोग याद रखना और यह सब आपको देखिए PDF में मिल जाएगा जो हमने आपका इसके लिए बनाया हुए PDF उसमें आपको यह सारे चीज़ मिल जाएंगे नेक्स देखिए क्वोशन है आपका कि the allowance paid to its employee by the government of India in order to curve the impact of inflation is called यानि कि जो allowance जैसे की government के जो employee होते जो उनको pay किया जाता है इंडिया में ताकि जो impact of inflation है उसको कम किया जा सके या फिर उनको कर्प किया जा सके तो उसको क्या बोलता है तो देखिए दोस्तों उसको बोलाता है यानि कि जो महांगाई भथता जो होता है तो यह जो है allowance paid किया थे हैं employee को तो DNS जो है यह जैसे की calculation किया था inflation के basis पे और allowance paid किया आता है government employee को तो DNS दिखिए allowance जो है आपका यह calculate किया थे percentage of Indian citizen का जो basic salary जो होता है उससे यह किया जाता है 46 परसेंट जो है वह हो जुगा है DNS allowance नेक्स दिखिए question है आपका यहां पे पुछा गया थे भी current affairs है आपका देखिए current चैट जो लाइब चैट आवार्ड जो है आपका तो यह official इसको ध्यान चैट आवार्ड भी इसको बोलाता है तो यह दिया जाता है जैसे की sports और इसको और पाराथ्रेटिक्स में दिया गया है यहां पर आपका निर बहादर गुरूं को यह आप लोग याद कर लिए अगर करेंट अफिर माइगा तो आपका है यह दो जाता है इसको इंडिया इंडिया गया हुआ है नेक्स दिखिए question है आपका की वीच्छव द इस में तो इस अधी कर दिया जाएगा और जितने भी स्टम इनक्ति कोश्व गर्म सकते हैं आपको इंडिया इसमें क्या हुआ था प्लान है तो इसमें क्या हुआ था इसी तरीके से और भी जो इंपोर्टेंट है आपके सारा चीज हमने इंपोर्टेंट वाला सी आपके पीडिएप में दे दिया है तो आप लोग एक बार इनको देख लेना अच्छे से इंडिया रिलेट्स दप्रेसिडेंट पिंडिया पूर्टेंशल इमर्जेंसी के लिए जो है आपके पूछा गया था तो दिखिए इंपोर्टेंट जो आटिकल होता है इससे भी कोशन आपके पूछा आते हैं तो यहां पर हमने सारा कठाट किया हुए डेटा आपका जो इं कर लेना इन से कोशन आपका पूछा ही जाता एक्जाम में जैसे बात करते हैं आटिकल बहुंत यहां पर हमने सारा चीज दिया हुआ और इसमें देखी पानेसल इमर्जेंसी में और जो प्रेशिडेंट रूल लगा जाते हैं स्टेट में तो आपका 356 आपका और एक आपका इंशनल इमर्जेंसी किया गया हुआ है तो इतना आप लोग जरूर याद कर लेना यह सारा आपको मिल लागा पीडिये प्रेंदर में देखी कोशन आपका कि बीच्छा तो फॉलोविंग सिटी इस नोन एज देट्रॉइट आप इंडिया बिंग मेजर आटोमेटिव हब तो यहां पर देखिए अटोमोबाइल मैनुफैक्ट्रिंग यूनिट्स है और उसके अलाइड इंडस्ट्री है जो कि चन्नाई सहर में यह सारे है तो इसलिए इसको बोलाता है तो देखिए इस तरीके से देखिए बहुत सारे ऐसे सिटी है इंडिया कंदर में जो कि उनके नाम से फेमस है अपने तो आप यहां पर जाएं सब को याद कर लेना जैसे कि बात करते हैं मैंचेस्टर अप इंडिया या बॉस्टन अप इंडिया कौन सा है यह आहमदाबाद जो की गुजरात में इसको बोलाता है संगम सिटी बोलाता है अलाहाबाद उत्दर पदेश का जो कि आप परियाग कंदर में तो आप लोग इनको एक बार अटलिस्ट जरूर पढ़ लेना निक्स दिखिए कि इटाय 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 डीजिस इंड़ हीमस इसको इसे तरीके से और कौर्शन आपका आता है मीना मार्टर डीजिस तो यह जहां है जैसे कि आपका जो होता है आपका अपर अपका मर्करी पॉजनिंग के चलती है मीना मार्टर डीजिस आपका तो यह सब जो है इंपॉर्टेंट है क्वेशन आपके एक जाम पॉंट अप्यू से तो आप लोग इन सब को याद कर लेना थैंको दोस्तों आपको कैसा लेगे लाप लोग कमेंट करकर जरूर बताना और देख